नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel STudY One में। UPTET परीक्षा रद्द होने के बारे में आई अभी अभी बड़ी खबर देखें। अगर साथियों आप इसके बारे में पूरी जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक पूरा देखें। तो देखते हैं इसके बारे में पूरी जानकारी। जैसा कि साथियों आप देख सकते हैं, खबर आई है अब UPTET का क्या होगा सरकार। पीसीएस मेंस निरस्त होने से टीईटी के निरस्त होने का बड़ा दबाव, असमंजस में अभ्यर्थी। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा कोविड 19 के बढ़ते प्रकोप के कारण पीसीएस मेंस परीक्षा निरस्त कर दी गई है। पीसीएस मेंस में केवल छिहत्तर सौ अठासी अभ्यर्थियों को ही शामिल होना था। UPTET में 22 लाख के लगभग अभ्यर्थी शामिल होने हैं। यह परीक्षा भी 23 जनवरी को है। पूरे प्रदेश भर से अभ्यर्थी को इस परीक्षा के केंद्रों पर मूव करना है। ऐसे में अब परीक्षा नियामक प्राधिकारी के सामने यूपी टीईटी को निरस्त करने का दबाव बढ़ गया है। प्रतियोगी भी इस आशय की मांग कर रहे हैं। उनका कहना है कि एक सरकार के दो मानक कैसे हो सकते हैं, जब केवल छिहत्तर सौ अठासी अभ्यर्थियों वाली पीसीएस मेंस परीक्षा कोरोना के खतरे को देखते हुए टाली जा सकती है तो फिर UPTET क्यों नहीं। 23 जनवरी को प्रस्तावित है UPTET. उत्तर प्रदेश सरकार की बहुप्रतीक्षित उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा UPTET 2021 की तिथि 23 जनवरी 2022 रखी है। पहले यह परीक्षा 28 नवंबर को होनी थी, पर पेपर लीक होने से इसे निरस्त कर दी गई थी। दो पालियों में आयोजित होने वाली इस परीक्षा के लिए लगभग 22 लाख अभ्यर्थी पंजीकृत है। 23 जनवरी 2022 को दो पालियों में UPTET 2021 की परीक्षा होनी है। प्रथम पाली का समय सुबह 10 बजे से साढ़े बारह बजे रखा गया है। दूसरी पाली का समय ढाई बजे से पाँच बजे तक रखा गया है। प्राथमिक व उच्च प्राथमिक स्तर की परीक्षा को मिलाकर इक्कीस लाख पैंसठ हज़ार एक सौ इक्यासी अभ्यर्थी सम्मिलित होंगे। यूपी टीईटी में 2019 में 16 लाख आवेदन आए थे। कोरोना महामारी के कारण 2020 में एग्जाम आयोजित नहीं किया जा सका था। 2019 में अध्यापक पात्रता परीक्षा में करीब 16 लाख उम्मीदवार अपनी किस्मत आजमाई थी। एक सरकार और दो मानक कैसे? प्रतियोगी छात्र संघर्ष समिति ने मीडिया प्रभारी प्रशांत पांडे का कहना है कि यूपी में योगी आदित्यनाथ की सरकार ही है, ऐसे में दो मानक कैसे हो सकते हैं। जब लोक सेवा आयोग ने पीसीएस की मुख्य परीक्षा कोरोना के कारण टाल दी है तो फिर UPTET क्यों नहीं टाली जा सकती। अगर केवल छिहत्तर सौ अठासी अभ्यर्थियों के परीक्षा में भाग लेने से कोरोना फैल सकता है तो फिर ऐसी परीक्षा जिसमें पूरे प्रदेश से करीब 22 लाख अभ्यर्थियों का सम्मिलित होना है से क्यों कोरोना नहीं फैलेगा। तो आप देख सकते हैं छिहत्तर सौ अठासी अभ्यर्थियों की जो परीक्षा होनी थी पीसीएस की, वो मेंस की, वो टाल दी गई है। तो अब पूरा दोस्तों आप देख सकते हैं पूरा दबाव बढ़ता जा रहा है, यानी जो आपकी यूपीटेट की परीक्षा रद्द हो सकती है। जिस तरह आपकी ये परीक्षा आप देख सकते हैं पीसीएस की कोरोना की वजह से रद्द की गई है, तो आप देख सकते हैं ये भी परीक्षा आपकी यूपीटेट की रद्द हो सकती है, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा अभ्यर्थी परीक्षा देंगे। तो आप देख सकते हैं आपकी इसके बारे में क्या राय है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, परीक्षा होनी चाहिए या रद्द होनी चाहिए। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।